Hello friends, good morning. मैं हूं एमजे और जैसे कि देख रहे हैं ये हमारा एडेनियम का प्लांट है, छोटा सा पौधा है। और ये जो पॉट की साइज़ आप देख रहे हो अराउंड थ्री इंचज़ या तो टू इंचज़ के आसपास का ये पॉट है। उसके अंदर फ्रेंड्स मैंने ये एडेनियम का प्लांट ग्रो किया है। अब ये जो प्लांट की एज है वो अराउंड एक से डेढ़ साल के आसपास होगी, मैंने सीड से लगाया है। और जैसे कि इसके फ्लावर्स देख रहे हैं, ये फ्लावर्स ये मदर प्लांट के ही है, यानी कि ये जो प्लांट है ये मदर प्लांट के जो सीड्स निकलते थे उसमें से फ्रेंड्स मैंने वो सीड निकाल के ये प्लांट मैंने ग्रो किया था। तो अबाउट डेढ़ साल के आसपास ये प्लांट ने अपना बहुत ही खूबसूरत कोडेक्स डेवलप कर दिया है, जैसे कि देख रहे हो यहाँ पे, और फ्लावरिंग्स पे भी आ चुका है। तो कोई भी अगर आप एडेनियम्स ग्रो करते हो तो सीड से ग्रो करते हो तो कम से कम आप एक से डेढ़ साल तक वेट कीजिए, उसके बाद ये कोडेक्स भी अपना बहुत ही सुंदर डेवलप करेगा, उसके बाद से ये फ्लावरिंग्स देना स्टार्ट करेगा। तो आज की वीडियो फ्रेंड्स ये टॉपिक पे होगी कि अभी हमने रिसेंटली ही अबाउट दो तीन हफ्ते पहले ही हमने अपने एडेनियम की ट्रीटमेंट की थी। ट्रीटमेंट में फ्रेंड्स हमने ये किया था कि प्लांट के ऊपर से ट्रिमिंग की थी। ट्रिमिंग इसलिए की थी क्योंकि मैं इसके ऊपर से सेकंड फ्लश लेना चाहता था और अभी मुझे लग रहा है कि प्लांट के ऊपर से फ्लावरिंग्स अभी डेवलप हो रहे हैं, तो अभी और थोड़ा पंद्रह बीस दिन जाने दूंगा, उसके बाद ये प्लांट के ऊपर फिर से बहुत ही सुंदर फ्लावर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन आज का वीडियो ये टॉपिक पे होगा कि मानसून से पहले हमें एडेनियम में ऐसी कौन सी तैयारी करनी है जिसकी वजह से मानसून की सीज़न में आपके एडेनियम ख़राब नहीं होंगे। भले ही आपका एडेनियम बाहर बारिश में पड़ा रहेगा, उसको कोई दिक्कत नहीं होगी। आपके अगर चार दिन पाँच दिन लगातार बारिश गिरती रहेगी तो भी आपका एडेनियम सेफ रहेगा मानसून की सीज़न में। वो कैसे, वो मैं आपको बताऊंगा। कुछ ऐसे सिंपल स्टेप्स है जो आपको फॉलो करने हैं बारिश शुरू होने से पहले। सबसे पहला जो स्टेप आपको ये हो, करना होगा कि एडेनियम का पॉटिंग मिक्स क्या है वो चेक कीजिए। एडेनियम का पॉटिंग मिक्स फ्रेंड्स जनरली उसको पसंद होता है हंड्रेड परसेंट सैंड। सैंड ऐसी सैंड होनी चाहिए जो कंस्ट्रक्शन में यूज़ होती है, ब्लैक कलर की भी सैंड आती है और बाद में ये जो देख रहे हैं थोड़ी सी येलोइश टाइप की भी सैंड आती है। तो दोनों में से कोई एक सैंड आप ले सकते हो, रिवर सैंड उसको बोलते हैं जो कंस्ट्रक्शन में यूज़ होती है, तो वो सैंड आप यूज़ कर सकते हो, या तो फ्रेंड्स आप यूज़ कर सकते हो सिंडर। ये दोनों मीडिया बहुत ही ज़्यादा वेल ड्रेन्ड मीडिया होता है। ये मीडिया में अगर आपके जो एडेनियम्स लगे हैं और बारिश में अगर आपने अपने एडेनियम को रखा हुआ है तो उसके जो कोडेक्स है उसका कोडेक्स नहीं गलेगा। ये पहला स्टेप आपको करना है जिसकी वजह से आपके एडेनियम्स बारिश में सेफ रहेंगे।
दूसरी चीज़, अभी से ही आप अपने एडेनियम के कोडेक्स एरिया में TRICHODERMA और जो ह्यूमिक एसिड है उसका एप्लीकेशन करना स्टार्ट कर दीजिए हफ्ते में एक बार। एवरी वीक ये चीज़ आप डालते रहोगे तो आपके जो एडेनियम के कोडेक्स एरिया है उसके आसपास TRICHODERMA एक लेयर अपना बना देगा, जिसकी वजह से जो रॉटिंग के फंगस है वो आसपास डेवलप नहीं होंगे। तो TRICHODERMA एक ऑर्गेनिक फंगस है जो ख़राब फंगस से आपके प्लांट को बचाएगा, जो रॉटिंग वाले फंगस से बचाएगा। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आप केमिकल फंगीसाइड डालना चाहते हो इस पर तो केमिकल फंगीसाइड भी डाल सकते हो। केमिकल फंगीसाइड में बहुत सारे आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे, फॉर एग्जांपल बेविस्टीन, Saaf fungicide, बाद में रोको फंगीसाइड, बाद में बहुत सारे लाइन है पूरी। तो कोई भी फंगीसाइड आप ले सकते हो। एक ग्राम लेना है, एक लीटर पानी में मिक्स करिए, साथ में एक ग्राम आप ह्यूमिक एसिड ले सकते हो। दोनों को एक लीटर पानी में मिक्स करके आप हफ्ते में एक बार इसके कोडेक्स एरिया के आसपास वो फंगीसाइड वाला लिक्विड डाल दीजिए। अगर आप TRICHODERMA लेते हो तो TRICHODERMA आपको दो ग्राम लेना है और एक ग्राम आपको ह्यूमिक एसिड लेना है। दोनों को एक लीटर पानी में मिक्स करके कोडेक्स एरिया के आसपास ये डाल दीजिए। ये चीज़ अभी से ही स्टार्ट कर दीजिए ताकि मानसून्स आने तक आपके जो प्लांट के आसपास, जो कोडेक्स के आसपास जो भी रॉट वाले फंगस होते हैं, जो ख़राब करने वाले फंगस होते हैं, वो डेवलप नहीं होंगे। क्योंकि जैसे ही क्लाइमेटिक चेंजेस होते हैं ये फंगस धीरे धीरे अपनी कॉलोनी बनाना स्टार्ट कर देते हैं, अपना मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट कर देते हैं। अगर ये चीज़ बढ़ गई तभी जाके आपका जो प्लांट का कोडेक्स एरिया है वो रॉट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये जो सारा प्रोसेस रहता है फंगस का वो एक ही दिन में नहीं बनता, वो धीरे धीरे जैसे ही क्लाइमेटिक चेंजेस होते हैं वैसे वैसे ये बनता जाता है। तो अगर आप मानसून्स के एक महीने पहले ही ये सारी चीज़ें स्टार्ट कर दोगे तो रॉटिंग वाले फंगस आपके एडेनियम के कोडेक्स को बिल्कुल नहीं ख़राब करेगा। अब दूसरी चीज़ फ्रेंड्स, एडेनियम के ऊपर फंगीसाइड का स्प्रे भी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही फ्रेंड्स बारिश गिरेगी तो बारिश का पानी ये आपके जो ब्रांचेस वगैरह के ऊपर जमा रहेगा, तो वहाँ पे भी फंगस होने के चांसेस हो सकते हैं। तो फंगीसाइड का स्प्रे करिए। अगर आप TRICHODERMA का स्प्रे करते हो तो वो भी कर सकते हो, अगर आप केमिकल फंगीसाइड का स्प्रे करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। तो हफ्ते में एक बार स्प्रे कर लीजिए, एक ग्राम लेना है, एक लीटर पानी में मिक्स करके स्प्रे कर लीजिए। अब तीसरी चीज़, बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं कि सर हम एडेनियम को अभी रिपोर्ट कर सकते हैं। बिल्कुल कर सकते हैं, अगर आपके यहाँ टेम्परेचर 35 टू 38 डिग्रीज के आसपास आ चुका है तो बाद में अभी रिपोर्ट कर सकते हो। लेकिन अभी भी आपके यहाँ टेम्परेचर 44 45 है तो वेट कीजिए। मानसून्स के समझ लीजिए 20 दिन पहले या तो एक महीने पहले आप रिपोर्टिंग का प्रोग्राम लीजिए। जैसे ही आपको लगे आपके यहाँ टेम्परेचर डाउन हो रहा है, हवाएं चल रही है, क्लाउडी क्लाइमेट हो रहा है, तब अगर आप रिपोर्टिंग करोगे तो प्लांट आपका ज़्यादा स्ट्रेस में नहीं आएगा।
तो ये चीज़ कर सकते हो। अगर आपका प्लांट मिट्टी वगैरह में लगा हुआ है, कोकोपीट में लगा हुआ है, तो आप सैंड या तो सिंडर जैसे मीडिया में उसको पहले ट्रांसप्लांट कर लीजिए और ये फंगीसाइड वाला प्रोसेस आप स्टार्ट कर सकते हो। फर्टिलाइज़र में फ्रेंड्स अभी एट प्रेजेंट मानसून की सीज़न पहले मैंने अभी रिसेंटली ही आपको एक फर्टिलाइज़र की वीडियो बताई थी ये हमारे एडेनियम में, तो वो आप वीडियो एक बार देख लीजिए। लेकिन फ्रेंड्स आपको कोई अलग ऐसा फर्टिलाइज़र जो ईजीली आपके पास अवेलेबल हो, जिसके वजह से आपके जो प्लांट है वो मानसून की सीज़न में न्यूट्रिशंस अपने अंदर बना के रख सके, वो फर्टिलाइज़र में आप बैलेंस एनपीके का स्प्रे भी कर सकते हो। अगर आपके यहाँ टेम्परेचर 35-38 डिग्रीज के आसपास है तो बैलेंस एनपीके का स्प्रे कर सकते हो और मैग्नीशियम सल्फेट का स्प्रे कर सकते हो। ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स में बोन मील आप अपने प्लांट की मिट्टी के अंदर एक बार डाल दीजिए, नीम खली जैसा फर्टिलाइज़र डाल दीजिए, ताकि आपके जो प्लांट के जो कोडेक्स एरिया है वो नीम फर्टिलाइज़र से सेफ रहे। नीम फर्टिलाइजर्स मानसून की सीज़न में सबसे इंपॉर्टेंट फर्टिलाइज़र होता है, तो कोई भी प्लांट में आप अप्लाई कर सकते हो। और अभी ट्रिमिंग वगैरह करना चाहते हो तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स आप देख लीजिए ट्रिमिंग, अगर आपके यहाँ अभी बारिश स्टार्ट नहीं हुई है तो ट्रिमिंग कर सकते हो, क्योंकि एक बार आप ट्रिमिंग करोगे तो प्लांट को कम से कम 20 से 23 दिन लगेंगे उसके ऊपर से नए स्प्राउट्स निकालने में। तो एस, इस, इसी बीच में फ्रेंड्स अगर बारिश स्टार्ट हो गई तो बाद में आपके जो भी नए स्प्राउट्स जो भी निकलेंगे वो मे बी फंगस की वजह से इन्फेक्ट हो सकते हैं। तो ये चीज़ आपको देख लेना है कि टेम्परेचर क्या है आपके यहाँ, मानसून एग्जैक्टली कब शुरू होंगे। तो मानसून शुरू होने में अभी अभी आपके यहाँ एक महीना लग जाएगा, तो बाद में आप आराम से अभी ट्रिमिंग कर सकते हो और बाद में अबाउट एक महीने के आसपास आपके प्लांट के ऊपर नए शूट्स भी प्रोड्यूस हो जाएंगे। एक चीज़ ध्यान रखिए, अगर बहुत ही ज़्यादा बारिश होगी तो ये एक्सपेक्ट मत करिएगा कि आपके जो एडेनियम्स है वो बहुत सारे फ्लावर्स देंगे, क्योंकि जितनी ज़्यादा बारिश होगी उतने ही फ्लावर्स कम आएंगे, आपके प्लांट्स के ऊपर पत्ते की क्वांटिटी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो तब ज़्यादा आप फ्लावरिंग्स लाने के लिए अलग अलग फर्टिलाइजर्स यूज़ मत कीजिएगा। मानसून की सीज़न अगर स्टार्ट हो जाती है तो ऐसे में आपको कोई फर्टिलाइज़र नहीं डालना, क्योंकि जो बारिश का पानी होता है वो अपने आप ही एक बहुत ही अच्छा हेल्दी फर्टिलाइज़र होता है जो नाइट्रोजन बेस होता है। तो ये दो तीन महीने अच्छा खासा बारिश का पानी जाने दीजिए, प्लांट को अच्छा खासा नाइट्रोजन मिलने दीजिए और यही नाइट्रोजन आपके प्लांट को ग्रोथ करने में हेल्प करेगा। और जैसे ही बारिश रुक जाएगी उसके बाद हम फर्टिलाइज़र स्टार्ट करेंगे, तब मैं अलग वीडियो बनाऊंगा। तो ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट स्टेप्स है जो मानसून की सीज़न पहले आपको अपने एडेनियम में कर लेनी है। अगर आपको किसी भी टाइप का कन्फ्यूजन हुआ ये टॉपिक से रिलेटेड तो आप प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, TELEGRAM GROUP में मैसेज कर सकते हो। टिल then के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।